हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 26 मार्च 2019 और यह हमारी 111वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो ये वीडियो आप बहुत गौर से देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस राज्य में टीबी से सबसे ज़्यादा मौतें होती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में टीबी से सबसे ज़्यादा मौतें होती हैं। वर्ल्ड टीबी डे जो 24 मार्च को मनाया गया है, इस पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने रिपोर्ट जारी की है और बताया है कि यूपी में हर साल औसतन अंठावन लाख लोग टीबी रोग के कारण दम तोड़ देते हैं। तो आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा टीबी से मौतें होती हैं। अब बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो मैप में आपको उत्तर प्रदेश के बारे में बता दें, ये जगह है उत्तर प्रदेश को दर्शाती है। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 में की गई थी। गवर्नर हैं राम नाईक। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। तो इतना आपको उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, सीबीएसई बोर्ड में कौन से दो नए विषय शामिल किए जाएंगे? तो इसका सही ऑप्शन है योग और एआई। इन दोनों विषयों को सीबीएसई बोर्ड में शामिल किया जाएगा। एआई को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम से जाना जाता है और इसे कक्षा नौवीं में शामिल किया जाएगा। सीनियर सेकेंडरी में योग को शामिल किया जाएगा। अब ये सीबीएसई की बात आई है तो आपको इसके बारे में बता दें, सीबीएसई का full form central board of secondary education होता है। और एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको सीबीएसई के बारे में बता दें, हाल ही में इसने शिक्षा वाणी ऐप भी लॉन्च किया है। तो इतना आपको सीबीएसई के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस देश के लोग महंगे टूर और छुट्टियां मनाते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है भारत। भारत के लोग सबसे ज़्यादा महंगे टूर और छुट्टियां मनाते हैं। हाल ही में वर्ल्ड ट्रैवल और टूरिज्म काउंसिल रिपोर्ट अनुसार भारत के लोग टॉप पर हैं। भारत ने अमेरिका, चीन, स्पेन जैसे देशों को पछाड़ा है। इस रिपोर्ट अनुसार एशिया की सबसे बड़ी ट्रैवल इकोनॉमी है भारत। तो ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में किस संभाग में फॉरेस्ट वॉच टावर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर जिले में फॉरेस्ट वॉच टावर बनाया गया है। यह टावर 100 फीट ऊंचाई पर बनाया गया है।
दोस्तों, अब बात आई है सागर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय जो 1946 में बना था वह है डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। Madhya Pradesh का प्रथम फॉरेंसिक लैब भी सागर में ही बनाया गया था। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज पहला इंदौर में है और दूसरा सागर में है। पद्माकर समारोह सागर में मनाया जाता है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी सागर में ही स्थित है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, एरण सागर में ही स्थित है। यहाँ पर सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त हुआ है। तो इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। चलते हैं next question, question number fifth. हाल ही में भारतीय वायुसेना में कौन से हेलीकॉप्टर शामिल हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है चिनूक। हाल ही में भारतीय वायुसेना में चिनूक हेलीकॉप्टर शामिल किया गया है। भारत और अमेरिका के बीच 15 चिनूक हेलीकॉप्टर का करार 2015 में किया गया था, जिसमें से चार हाल ही में गुजरात पहुंचे हैं। ये हेलीकॉप्टर 10 टन तक वजन उठा सकते हैं। तो आपको याद रखना है, हाल ही में चिनूक हेलीकॉप्टर को भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है पीटर तबीची। हाल ही में पीटर तबीची ने ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 जीता है। ये केन्या के विमान टीचर हैं जो बच्चों शिक्षा से दूर थे, उन बच्चों को इन्होंने पढ़ाया था, जिस कारण इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। आपको बता दें, ग्लोबल टीचर प्राइज दो की स्थापना 2015 में की गई थी और इसे बर्के फाउंडेशन द्वारा स्थापित किया गया था। आपको बता दें, ये यूएई में दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस शहर में निःशुल्क अस्थि बैंक बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जोधपुर। हाल ही में जोधपुर में निःशुल्क अस्थि बैंक बनाया गया है। किसी भी रीजन से अगर कोई व्यक्ति अपने अस्थियां गंगा में प्रवाहित नहीं कर सकता है तो वह अस्थियों को इस बैंक में रख सकता है। आफ्टर एक साल बाद तक अस्थियां बैंक में रही रखी रहेंगी। अगर परिजन वापस नहीं लेते हैं तो अस्थि बैंक गंगा में इन्हें प्रभावित कर देगा। तो इतना आपको याद रखना है कि हाल ही में जोधपुर में अस्थि बैंक बनाया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन, कितने राज्यों के जिले अस्पताल में हार्ट अटैक का शुरुआती इलाज किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है दस राज्यों। हाल ही में दस राज्यों में दस राज्यों के जिला अस्पताल में हार्ट अटैक का शुरुआती इलाज दिया जाएगा। इसमें Madhya Pradesh भी शामिल किया गया है। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कम्युनिटी हेल्थ सेंटर और जिला हॉस्पिटल में हार्ट अटैक के मरीजों को शुरुआती इलाज की व्यवस्था की योजना बनाई है। तो आपको याद रखना है, इसमें Madhya Pradesh को भी शामिल किया गया है।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ICAI का दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में ICAI का सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। अब ये ICAI क्या है इसके बारे में आपको बता दें। इसका full form the Institute of Chartered Accountant of India होता है और इसका राष्ट्रीय सम्मेलन भोपाल के समन्वय भवन में आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। झीलों का शहर MadhyaPradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। ताजुल मस्जिद देश की जो सबसे बड़ी मस्जिद है वह भोपाल में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी को दो हज़ार उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित किया गया था भोपाल में। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही स्थापित किया गया है। भोपाल प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क बना था। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थी भोपाल में। तो दोस्तों इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कहाँ open international canoe sprint competition का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में open international canoe sprint competition का आयोजन किया जा रहा है। यह कंपटीशन भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। इसमें पहले दिन मणिपुर के सुनील सिंह ने भारत को दो गोल्ड मेडल जिताए और इस कंपटीशन में तीन दिन तक चौदह देशों के सतासी प्लेयर्स भाग ले रहे हैं। तो इतना आपको इस कंपटीशन के बारे में याद रखना है। इसे भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में MadhyaPradesh में कहाँ मास्टर ट्रेनर्स का प्रशिक्षण किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है कटनी। हाल ही में कटनी में मास्टर्स ट्रेनर का प्रशिक्षण किया जाएगा। लोकसभा का चुनाव देखते हुए चुनाव आयोग ने यह ट्रेनर्स प्लान बनाया है। दोस्तों अब बात आई है कटनी की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको कटनी के बारे में बता दें। कटनी को चूना नगरी के नाम से जाना जाता है। 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे यानी 98 में जबलपुर से अलग करके कटनी जिला बनाया गया था। रूपनाथ तीर्थ स्थल कटनी में स्थित है। रंगमहल नामक इमारत भी कटनी में स्थित है। कैमूर एसीसी प्लांट भी कटनी में स्थित है। देश की पहली ट्रांसजेंडर विधायक जिन्हें शबनम मौसी के नाम से जाना जाता है, वह भी कटनी से निर्वाचित हुई थी। तो दोस्तों इतना आपको कटनी के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में किस जिले में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है भिंड। हाल ही में भिंड में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इसका आयोजन निराला रंग बिहार भिंड में किया जा रहा है। इसमें महिला और पुरुष दोनों ही भाग ले रहे हैं। तो आपको याद रखना है, भिंड में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों, अब बात आई है भिंड की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भिंड के बारे में बता दें। भिंड चंबल संभाग का एक जिला है। जनसंख्या के आधार पर रौन सबसे छोटी तहसील है। खूनी दरवाजा, बदन सिंह का महल, बरह खंबा महल ये कट भिंड में ही स्थित हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, काली मूछ का चावल यहाँ का प्रसिद्ध चावल है। तो इतना आपको भिंड के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MADHYAPRADESH और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।